उन्नीस दिसंबर का जो प्रोटेस्ट हुआ Lucknow में, अशफाक बिस्मिल की शहादत दिवस पे वो था और परिवर्तन चौक पे दलित आइकन्स का सिंबल पॉइंट है और वहाँ से उसको गांधी प्रतिमा तक जाना था। लेकिन जिस तरह से उत्तर प्रदेश के जो डीजीपी ओपी सिंह ने लगातार इस बात को उन्होंने बोला कि हम 144 लगा है, प्रोटेस्ट नहीं होंगे उत्तर प्रदेश में, और कला नैथानी ने जो एसएसपी है उन्होंने बोला कि हम प्रोटेस्ट नहीं होने देंगे, और इस तरह से उन्होंने थानेदारों को कहा कि कोई आदमी अगर निकल गया तो हम उसके खिलाफ थानेदारों कार्रवाई करेंगे। और उसका असर ये रहा कि वहाँ पर जो पुलिस थी वो पूरा अंधाधुंध गोलियां चलाने लगी। लेकिन जो प्रोटेस्टर्स पे जो हिंसा करने का आरोप लगाया जा रहा है वो बेबुनियाद। इसका एक सैंपल उदाहरण है कि साढ़े बारह एक बजे करीब जो पुराना शहर है Lucknow में, जहां पर प्रोटेस्ट सर निकल रहे थे परिवर्तन चौक के लिए, जिन पर गोलियां चलाई गई, इसमें एक लड़का मारा भी गया, लेकिन उसके बावजूद भी दो बजे जो प्रोटेस्ट हो रहा था वो शांतिपूर्ण तरीके से हो रहा था, जहां पर पुलिस ने साढ़े तीन बजे हिंसा किया। डीजीपी ने ये बोला था कि बच्चे तक इस प्रोटेस्ट में आ रहे हैं, मतलब आपको जब इंटेलिजेंस रिपोर्ट में मालूम था कि बच्चे तक आ रहे हैं तो मतलब तो उसको सीरियसली आपको टैकल करना चाहिए था, ना कि आपको जब शहर ही पूरा बंद हो गया था तो आपको कैसे उसको सही से उसको ऑर्गेनाइज करना चाहिए था, वो उन्होंने नहीं किया। उल्टा जो साढ़े तीन बजे परिवर्तन पे जो है, जहाँ महिलाएं और तमाम वकील प्रोटेस्ट कर रहे थे, वहाँ पे इन्होंने अंधाधुंध लाठियाँ चार्ज कर दिया। उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा रास्तुका लगी है, वो दलित और मुसलमानों के लगे हैं। इसके अलावा बहुत सारे किसानों के जो ज़मीनों के अधिग्रहण के सवाल थे उनको भी हमने टैकल किया। तो मतलब कि एक लगातार ये टारगेट करके इस प्रोटेस्ट को ये बदनाम करना चाहते हैं कि ये, आ, ये कोई रेडिकलाइज फोर्स है, जबकि उस दिन प्रोटेस्ट सिर्फ Lucknow में नहीं हो रहा था, पूरा मुल्क में प्रोटेस्ट हो रहा था। Lucknow में जो है रिहाई मंच को इन्होंने लाया आगे, और रिहाई मंच के बाद इन्होंने कश्मीर कनेक्शन लगाने लगे, फिर मीडिया में काफ़ी बातें आई, इसके बाद इन्होंने उसको पीएफआई से जोड़ा। बाद में इन्होंने जो इस बात को कहा कि जो इन लोग रिहाई मंच ने जो मीटिंग किया कई जगहों पर जो है, जैसे गांधी भवन की कुछ मीटिंग बता रहे हैं, कुछ जगह मीटिंग ये जीपीओ पे बता रहे हैं, जीपीओ पे जो धरना है उसको मीटिंग बता रहे हैं, तो वहाँ पर जो संगठन आए थे, तो मतलब कि अगर कल की डेट में ये कॉन्स्पिरेसी इस तरह से केस बनाएंगे तो उन संगठनों पर भी एक खतरा है। तो लोगों ने संविधान को ही अपना संगठन बना लिया है, तो, तो ऐसे में जो तमाम और जगहों पर है, तो और जगहों पर क्योंकि बहुत ज़्यादा सांगठनिक दमन नहीं हुआ है। फर्जी केसेस में तो लगभग इन बारह सौ से अधिक लोगों को इन्होंने जो है फंसाया था, बंद किया था। इसमें बहुत सारे लोगों की जमानत हुई, जैसे उत्तर प्रदेश में लगभग Lucknow में लगभग जो है चालीस लोगों की जमानत हुई, लगभग अभी एक सौ बाईस तीस लोग अभी भी जेलों में बंद हैं। तो यही आंकड़ा लगभग हर जगह है। लेकिन बहुत सारे चूँकि उसमें लोग जो इतने बल्क में किए गए हैं, तो एक तो वो खतरा है, दूसरा कि ये लगातार जो अज्ञात के नाम पे जो केसेस किए उसके नाम पर ये मुस्लिम मोहल्लों में रात रात भर जाकर के छापेमारियाँ करते हैं, और दूसरी तरफ की जो लोग हैं उनको जो घरों में हैं उनको जो है नोटिस थमा रहे हैं कि आपका संपत्ति जब्त की जाएगी। ये मुख्यमंत्री जो है, ये पचरुखिया से लेकर गोरखपुर से लेकर इनके पुरानी पुरानी भाषा, एक लड़की को बदले दस लड़की को, एक लड़, एक आदमी के बदले सौ आदमी को मार दो, इनके मन से बोला जाता है कि कब्र से निकाल के मुस्लिम महिलाओं का बलात्कार करो। ये लगातार जो इनकी इसी पॉलिसी है, ये जो हुआ CAA के खिलाफ, आप इसकी इनकाउंटर पॉलिसी को अगर देखें तो इनकाउंटर में भी इन्होंने ठोक दो कहा और इन्होंने कहा बदला लो, तो इन्होंने ठोक दो कहा तो उत्तर प्रदेश में साढ़े पाँच हज़ार इनकाउंटर में एक सौ तीन लड़के मारे गए, अठारह से ज़्यादा इंजर्ड हुए। और इन्होंने कहा कि बदला लो तो तेईस से ज़्यादा नौजवानों को इन्होंने टारगेट किलिंग किया। और जिस तरीके से अभी ये फिर से कल बोले कि आ, कानपुर में किस तरह से कि महिलाओं को चौराहे पे खड़ा कर दिया गया, पुरुष कुछ नहीं कर सकते हैं, रजाई, वो पूरी एक अभद्र टिप्पणी, क्योंकि ये आंदोलन पीछे जाने वाला नहीं है। क्योंकि सोसाइटी को ये मालूम है कि अगर Amit Shah एक इंच पीछे नहीं हट सकते हैं तो सोसाइटी अगर एक इंच पीछे हटेगी तो वो नागरिकता से बेदखल हो जाएगा। और दूसरा तरफ इस आंदोलन की एक बहुत एक विशेषता ये अब आ रही है कि एक महीने के बाद कि इसमें जो दलित है, ओबीसी है, क्योंकि उसको सस्टेन जो मूवमेंट कर गया है तो तमाम ग्रुप्स भी अब लगातार जुड़ रहे हैं। और उत्तर प्रदेश में एक नई मांग भी डिमांड उठ रही है उत्तर प्रदेश में, जो 2010 में भी इसके पहले उठा है कि पिछड़ा जो वर्ग है उसकी जब आप NPR में बात कर रहे हैं कि इतना तमाम बात कर रहे हैं, इतना डाटा बता रहे हैं कि नौकरी दे देंगे तो ऐसे कर देंगे, तो आखिर में आप सेंसेक्स में क्यों नहीं शामिल कर लेते हैं कि पिछड़ों की भी जनगणना आप अब की बार करेंगे? तो ये सवाल भी एक पॉलिटिकल नैरेटिव में है। इसी के साथ मैं बात करना चाहूँगा कि जो खास तौर पे इसमें जो आईपीएस हैं, ये चाहे मुजफ्फरनगर से लेकर शामली, Lucknow, बहराइच, तमाम जगहों पर ये वही इलाके हैं जहाँ इनकाउंटर हुए, एनएसए के नाम पर टारगेट किया गया और सेम नाम टारगेट किया। और आईपीएस भी वही है, अजय साहनी जैसे एक प्रमुख नाम है, अजय पाल शर्मा, माने कि आप ऐसे आईपीएस हैं, जिस तरह से गुजरात ट्रेंड में आपने देखा होगा कि वहां पर सिंघल बंजारा तमाम आप लोगों ने उसके खिलाफ लड़ा, तो वो ट्रेंड सेम कॉपी है। और इन आईपीएस के खिलाफ एक क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी का, योगी के खिलाफ क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी का केसेस ही इसके इस पूरे सवाल को जो है रोकेंगे। जब तक लोग जेल नहीं भेजे जाएंगे तब तक इनके इनको आप जो है आप कोई इनसे लड़ने की लड़ाई जो है उसको आप मजबूत नहीं कर सकते।